इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Voxynix CR-Sortabulate Selective Serotonin Reaptec Inhibitor, यानि की SSRI, दवाओं के समूह से समभन्धित एक प्रकार का anti-depressant है. इसे डिप्रेशन का इलाज करने के लिए निर्धारित किया जाता है, जिससे आप बहतर महसूस करते हैं. इस दवा को Obsessive Compulsive Disorder वाले लोगों के इलाज के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है. Voxynix CR-Sortabulate को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है. डोज और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताये जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके. डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और धीरे धीरे इसे बढ़ा सकता है. अपने डॉक्टर से बात किये बिना डोज न बदले या इसे लेना बंद न करें चहें आप अच्छा महसूस कर रहे हूँ. ऐसा करने से आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है या आपको अप्रियर विड्रॉल लक्षन, यानि की एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदी हो सकते हैं. अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए, इस दवा को नियमे तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें. आपको बहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं. वोकसी निक्स CR-100 टैबलेट के पुराने एंटीडेप्रेसंट की तुलना में कम साइड एफेक्ट हैं. Some common side effects of this medicine include nausea, vomiting, fatigue, dry mouth, increased sweating, tremors, insomnia, यानि की, difficulty in sleeping, decreased sexual drive, delayed ejaculation, and erectile dysfunction. यह दवा लेने के बाद कुछ लोगों को नींद आ सकती है. यदि आपका mood अचानक खराब हो जाता है या खुद को नुकसान पहुचाने के बारे में कोई विचार आता है तो अपने डॉक्टर को बताएं. इस दवा को लेने से पहले अगर आपको epilepsy यानि की दौरों का विकार या fit, diabetes, liver या kidney का रोग, हिर्दै संबंधी समस्याएं या glucoma है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. कुछ हन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं. विशेश रूप से अन्या एंटीडि और माउ इनिबिटर्स नामक दवाएं. कृपया अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रही हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो क लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.